राजधानी दिल्ली में मोवाईल स्नेचिंग की घटना लगातार सामने आते ही रहती हैं इसी बीच दिल्ली पुलिस ने एक मोवाईल स्नेचर को ग्रिफतार करने में सफलता हासिल की है जिसने अब तक राह चल रहे कई लोगों के मोवाईल फोन खिचने के काम को अंजाम दिया था दिल्ली पुलिस ने मोवाईल स्नेचिंग के एक आरोपी को उसके CCL सहयोगी के साथ ग्रिफतार किया है पुलिस ने इस आरोपी द्वारा मोवाइल स्नेचिंग में इस्तमाल किये गए मोटर साइकल को भी बरामत किया है दरसल इन चोरों ने साथ जनवरी को दिली के खेडा कला गाउं के पास एक मोवाइल स्नेचिंग की थी जिसकी सिकायत अलिपूर पुलिस टेशन में दर्ज की गई सिकायत करता द्वारा इन मोवाइल स्नेचरों के बाइक का आधा नंबर भी पुलिस को दिया गया था इस मामले को सुलजाने के लिए ऐसे जो अलिपूर इंस्पेक्टर के नेत्रित में टीम गठित की गई इसके बाद गुप्त सुसना एवं तकनीकी सर्विलांस के आधार पर टीम ने एक CSL जिसकी उम्र 17 वर्स थी उसे एक वहन के साथ गर्फतार किया जहां ये बाई कायन थाने बुडारी से चोरी हुई मिली और बाद में आरोपी अंकित उर्फटीनू जिसकी उम्र 22 वर्स है उसे भी गिर्फतार किया गया बता दें कि अंकित के पास से ही चोरी की गई मोबाईल को पुलिस ने बरामत किया है इस तरह केस सुलज़ गया और लगातार इस सम्मन्द में दोनों ही आरोपियों से दिजिटल